हेलो गाइज आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आपको भी ऐसा कुछ नोटिफिकेशन दिखे रहा है वेटिंग फॉर वाइफाई टू कंट्यू लाज डामलोड एडिशनल फाइल फॉर अमंगर्स कोई भी गेम पे ऐसा कुछ लिखा आता है और यहां पे वेटिंग लाज फाइल के लिए उसके बाद एक और सेटिंग उसको यूज करना है जिससे आपकी यह प्रॉब्लम बिल्कुल हो जाएगी तो वीडियो को लाइक करें पिर रोज करें इस चैनल को सब्सक्राइब जूरू करें तो चलिए शुरू करते इस वीडियो को तो इस प्रॉब इसकी सेटिंग है उसको ओपन कर लेना है तो सेटिंग ओपन करने के बाद हमें निचे स्क्रॉल डाउन करना है सेटिंग में तो सेटिंग में जैसे मैं निचे स्क्रॉल डाउन करूंगा यहाँ पर एक ओप्शन देखेगा एप्स का तो इस पर क्लिक करना है आपको इस पर पे सर्च कर लेना है काहिन मस्ट्र को यह फिर यह उभी इप हमारा जिस में problem आ रही है उसको अपने यहां से आपको search कर लेना है तो फिलाल मैं अपने अपने को open कर लेते हूं जिस Student enterprise आ ने के बाद उसकी Storage पे जाने है तो storage पे जान स्टोर इच का clear cache कर देना अपने आप का तो मैं अपनी storage का clear cache कर देता हूँ clear data मत किजिएगा clear data करने से आपका सारी app का जो memory होगी उड़ जाएगी इसके बाद क्या करना है इसके बाद क्या करना हमें जाना है app permission पर तो आप permission पर आने के बाद हमें यहां पर सारी permission जो भी है different types की सारी permission enable कर देनी है और ध्यान रखना है कि कोई भी permission deny नहीं करनी है तो सारी permission enable करने के बाद हमें जाना है other permission पर तो other permission पर भी हमें क्या करना है one by one सारी permission enable कर देनी है सारी permission enable करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है और एक option देगे निचे आपको जैसे scroll down करोगे तो यह option होगा रिस्टिक data usage का तो हमें क्या करना है इस पर हमें click करना है और इसमें wifi और mobile data आपको दिखेगा तो wifi और mobile data इन दोनों को आपको क्या करना है enable करना है अगर by chance off होगा तो इनको on कर लेना है और ध्यान रखना हैं को अभी off नहीं करना है तो यह सब करने के बाद हमें निचे scroll down करना है और यहाँ पर एक option होगा clear default का इस पर click करना है इस पर click करने के बाद एक पर अपने app को force stop कर दिजेगा force stop करने के बाद एक पर अपने device को restart किजेगा restart करने के बाद 5 मिनिट बेट किजेगा और 5 मिनिट बाद आपकी जो भी problem है वो solve हो जाएगी I hope आपके लिए यह video informative साबित हुई होगी